Hi guys, welcome back to my channel. कैसे सभी लोग? आई होप सो सभी लोग ठीक ठाक होंगे और मज़े में होंगे। आज है थर्ड डे का बीन्स की करी। इसके लिए मैं यहाँ एक बड़े से इसका ऑनियन, जिंजर, गार्लिक ली हूँ, उसका पेस्ट बना के रख लेंगे और कढ़ाई चढ़ा देंगे गैस पे। उसमें तेल डाल लेंगे। तेल गर्म होने के बाद जीरा राई डालेंगे। जीरा राई तड़कते ही करी पत्ता और दो सूखे लाल मिर्च और प्याज डाल देंगे। प्याज को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। देखिए प्याज अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। इसमें जो पेस्ट बना के रखे हैं वो डाल देंगे। ये साउथ का बहुत ही अच्छा टेस्टी करी है, इसे आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। ऑनियन और जिंजर गार्लिक का कच्चा स्मेल गए तक फ्राई कर लेंगे। अभी ये फ्राई हो चुका है। इसके अंदर रेड चिल्ली पाउडर, हल्दी, धनिया पाउडर डाल देंगे और स्वाद अनुसार नमक। आप लोग मसाले सारे अपने हिसाब से डाल सकते हो, ज़्यादा कम आप लोग जिस तरह खाते हो उस हिसाब से मसाले डाल सकते हो। मसाला अच्छे से फ्राई हो चुका है। इसके अंदर अभी गरम मसाला डाल देंगे। गरम मसाला डाल के एक बार मिला के इसके अंदर बारीक कट किए हुए धो के रखे हुए बीन्स को डाल देंगे। बीन्स और मसाले को अच्छे से एक बार मिला लेंगे। इसे दो मिनट फ्राई होने देंगे। हाँ, अगर आप लोग अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। सब्सक्राइब के बाद जो बेल बटन होता है उसे प्रेस करिए ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को अप टू डेट मिलते रहे। बीन्स और मसाला अच्छे से मिल चुके हैं। अभी इसके अंदर हम लोग पानी डाल देंगे। आप लोग अपनी ग्रेवी के हिसाब से पानी डाल सकते हो, ज़्यादा कम आप लोग ग्रेवी जिस हिसाब से चाहते हैं उस हिसाब से पानी डालिए। देखिए बीन्स अभी 80 परसेंट पक चुके हैं, मुझे बस इतना ही चाहिए। काजू और नारियल का पेस्ट बना लेंगे, इसका स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। अब इस मसाले को इस सब्जी में डाल देंगे। डाल के अच्छे से मिला लेंगे। जो बाकी ट्वेंटी परसेंट बचा है पकने में वो इस वक्त पक जाएगा। इसे अच्छे से सारे को मिला लेंगे। अभी फिर से तीन से चार मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। उसी जार में थोड़ा सा पानी, बिल्कुल थोड़ा सा, दो तीन स्पून पानी डाल के मिला के पानी डाल देंगे। देखिए सब्जी रेडी हो चुका है, अच्छा थिक हो चुका है और बहुत ही टेस्टी सब्जी बनाता है। इसे आप लोग ज़रूर ट्राई करिए। ये रोटी, चपाती, राइस किसी के साथ भी अच्छा लगता है। अगर आप लोगों को खट्टा पसंद है तो इसके ऊपर से आधा नींबू का रस डाल सकते हो, ये आपकी मर्ज़ी है। तो चलिए इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं।